पिछले क्लास में हम लोगों ने पार्ट चार मिठ्टो की आधी कहानी को सुना था आज हम लोग आगी की कहानी को सुनेंगे तो आए बच्चो आज हम इस कहानी को विश्त्रित रुप से अध्यान करेंगे बच्चो पिछले कहानी में हम लोगों ने जाना की गोपाल मिठु से बहुत प्रेम करता था गोपाल मिठु के लिए घर से चने, मटर, केले ले जाता और उसे खिलाता था एक दिन मालिक ने गोपाल से हसकर बोला अपकी बार आऊंगा तो मिठु को तुम्हें दे दूंगा गोपाल निराश होकर चला गिया और मिठु को इधर उधर ढूणने लगा तो आईए बच्चो आगी की कहानी को सुनते हैं वह उसे ढूंडने में इतना मगन था कि उसे किसी बात की खबर ना थी उसे बिलकुल ना मालुम हुआ कि वह चीते के कटगरे के पास आ गया था चीता भीतर चुपचा पलेटा था गोपाल को कटगरे के पास देखकर उसने पंजा बाहर निकाला और उसे पकड़ने की कोशिस करने लगा गोपाल तो दूसरी तरफ ताक रहा था उसे क्या खबर थी कि चीते का पंजा उसके हाथ के पास पहुच गया है करीब था कि चीता उसका हाथ पकड़ कर खीच ले कि मिठु ना मालुम कहां से आकर उसके पंजे पर कूत पड़ा और पंजे को दातों से काटने लगा चीती ने दूसरा पंजा निकाला और उसे ऐसा घायल कर दिया कि वह वहीं गीर पड़ा और जोर जोर से चीखने लगा मिठु की या हालत देखकर गोपाल भी रोने लगा दोनों का रोना सुनकर लोग दोड़ें पर देखा की मिठु बेहोश पड़ा है और गोपाल रो रहा है मिठु का घाव तुरंद धोया गया और मरहम लगाया गया थोड़ी देर में उसे होश आ गया वह गुपाल की ओर प्यार की आँखों से देखने लगा जैसे कह रहा हो कि अब क्यूं रोते हो मैं तो अच्छा हो गया कई दिन मिठु की मरहम पट्टी होती रही और आखिर वह बिल्कुल अच्छा हो गया गुपाल अब रोज आता और उसे रोटिया खिलाता आखिर कम्पनी के चलने का दिन आया गुपाल बहुत दुखी था वह मिठु के कट घरे के पास खड़ा आशु भरी आखों से देख रहा था कि मालिक ने आकर कहा अगर तुम मिठु को पा जाओ तो उसका क्या करोगे गुपाल ने कहा मैं उसे अपने साथ ले जाऊंगा उसके साथ खेलूंगा और अपनी थाली में खिलाऊंगा और क्या मालिक ने कहा अच्छी बात है मैं बिना तुमसे अठनी लिये ही इसे तुम्हारे हाथ बेचता हूं गुपाल को जैसे कोई राज मिल गया उसने मिठु को गोद में उठा लिया पर मिठु नीचे कूट कर उसकी पीछे पीछे चलने लगा दोनों खेलते कूटते घर पहुच गए इस कहानी के रचैता मुंसी प्रेमचंद्र है जीवन मुल्य प्रतेक जीव के साथ अच्छा बहवार करना चाहिए थैंक यू